हम चलेंगे। तो एक और नए सवाल पे चलते हैं, आठ पहले पढ़ लेते हैं। अगर आपको पढ़ने के बाद समझ में आता है तो कमेंट में लिख दीजिएगा यस सर ये हो जाएगा, तो हम अगले क्वेश्चन पे चले जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए सर, क्वेश्चन में कहता है are on a big house, बहुत बड़ा घर है, कोई बात नहीं sir. The house three independent identical unit, और सर घर के तीन यूनिट हैं, यानी कहने का मतलब है सर ये मेरे पास एक बहुत बड़ा घर है और घर के तीन हिस्से हैं, तो कैसे तीन हिस्से करा जाए, तो ये लो, ये हो गए तीन unit, unit one, unit two, unit three, ठीक है सर। कहता है unit, unit fifty percent floor area is let out for residential purpose, monthly rent आपका सोलह हजार। कहता है यूनिट वन, अब वन, वन जो यूनिट है ना, जैसे इसका भी कहता है कि पचास परसेंट हिस्सा, यानी इसको भी तोड़ दिया इसने, इसका पचास परसेंट एरिया जो है उसको इसने let out कर दिया, समझ रहे हैं, इस वाले को let out कर दिया, यानी यूनिट वन का आधा वाला let out है और उसका किराया इतना है। और sir this house however use by him for residence purpose, कहता है कि this unit is however use by him for the residence purpose from January two thousand twenty one. तो जनवरी से लेके मार्च तक इसी घर को, इसी पोर्शन की बात करता है, ये एसओ भी हो जाता है कुछ समय के लिए, ठीक है sir. A sum of one thousand could not be collected from the tenant, और टेनेंट से उसे ये पैसा मिल भी नहीं रहा, कितने रुपए, हजार रुपए। तो यहीं पे हजार रुपए हमारा पे अनरियलाइज रेंट भी हो गया, अनरियलाइज रेंट you are लिख दिया मैंने, समझ रहे हो। दोबारा सवाल को पढ़ लेते हैं। घर है, घर का रेजिडेंशियल यूनिट है हमारे तीन, और उस यूनिट वन का fifty percent floor area is let out residential purpose on a monthly sixteen thousand. The this unit, यही फिफ्टी परसेंट यूनिट जो था हमने क्या कर लिया, रेजिडेंशियल पर्पस के लिए ले लिया और हजार मिले भी नहीं। चलो भैया दोनों चीजें हैं यहाँ पे। यूनिट टू का पच्चीस percent area could be use by him for the purpose of residence. Unit two के अंदर जस्ट पच्चीस परसेंट एरिया, ये तो एसओ हो गया सर, ये पचास मत मान लेना, ये एसओ है, सेल्फ ऑक्यूपाइड, ठीक है ना। ये एरिया सेल्फ ऑक्यूपाइड कह देता है, use for the purpose of residence. Unit three का पच्चीस percent is use by him for the purpose of business. Sir unit three का पच्चीस परसेंट एरिया ये बिजनेस के लिए हो रहा है। तो आपको याद होना चाहिए हाउस प्रॉपर्टी के डेफिनेशन सेक्शन ट्वेंटी टू में कहा गया है कि अगर आप अपने घर को अपने बिजनेस के पर्पस के लिए यूज करेंगे तो वो हाउस प्रॉपर्टी के अंदर टैक्सेबल ही नहीं होगा, वो पीजीबीबी का पार्ट बन जाता है। हाँ, आपका घर कोई और किराए पे लेके वहां बिजनेस करे तो वो तो हमारा हाउस प्रॉपर्टी का टैक्सेबल माना जाएगा। तो सर यहां तक बात करें यूनिट थ्री तक हो गए हैं। Other particular of the area, जो other particular of the area है, particular of the houses area, municipal value आपका दे रखा है, म्युनिसिपल टैक्स दे रखा है, रिपेयर दे रखा है, ग्राउंड रेंट दे रखा है, लैंड रेवेन्यू, इंश्योरेंस जो किसी काम का है नहीं, interest on the borrowed capital, municipal tax आपका गिवन है। सर इंटरेस्ट आपका borrowed capital for payment, interest on borrowed borrowed for payment of municipal tax. हमने म्युनिसिपल टैक्स पे करने के लिए, देखिए क्वेश्चन कैसे घुमाया भैया, आप म्युनिसिपल टैक्स पे करते हैं तो आपकी मर्जी है कहीं से भी करिए। इसने कहा कि भैया हमने म्युनिसिपल टैक्स पे करने के लिए हमने क्या करा है, एक लोन लिया है। लॉ कहता है आप या तो घर को बनाने के लिए लीजिए या घर को रिपेयर करने के लीजिए। आप घर के टैक्सेस को पे करने के लिए लोन लेंगे तो उसका अलाउड लॉ में मेंशन नहीं है, ठीक है ना, इसके बारे में लॉ में कहा नहीं गया। Income of R business, R का एक बिजनेस इनकम भी यहां से आता है, without debiting the house rent and other आपका आइडेंटिकल एक्सपेंस एडमिनिस्ट्रेबल डेप्रीशिएशन, यहाँ पे डेप्रीशिएशन सोलह सौ रुपए है। और कहता है one fourth portion of the house use for the business, ठीक है sir. Determine the taxable income of R assessment year. तो इस सवाल के अंदर आप देखेंगे तो बड़ी सारी चीजें बोली गई है। बच्चे कह रहे हैं वीडियो लैग हो रही है, अभी ठीक कर देते हैं रिफ्रेश करके। पहले तो आप सवाल देख लीजिए, इसमें काफी सारे पॉइंट्स बोले गए हैं। ये एरिया 50% एरिया, 25% एरिया। अब इस आइडेंटिकल यूनिट को तीन भाग में जो बांटा गया, मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूंगा इसको, सो that आपको थोड़ा सा आ, मतलब पॉइंट क्लियर हो जाए। पहले यहां तक देख लीजिए सर, 50% फर्स्ट पूरा यूनिट है, बिल्कुल बिल्कुल मैं वही चीज आपको समझाना चाह रहा हूं। तो अब देखिए, अब सवाल में कंफ्यूजन कहाँ आती है, मैं दोनों चीजें लेके चलता हूं। अब सवाल में कंफ्यूजन आती है सर, इनके बारे में कुछ नहीं बताया जो आप लेके चल रहे हो, है ना, इसके बारे में कुछ नहीं बताया। तो इसका मतलब सर सवाल में जो है कहता है unit one fifty percent of the floor area. अब यहां पे एक वर्ड मेरे से पढ़ने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, फ्लोर एरिया। फ्लोर का मतलब हो गया sir that is a floor area पूरा। तो इसका यूनिट वन जो है ना वो आधा है, ये है यूनिट वन, ठीक है ना, और जो अदर है वो 25-25 है, यानी ये कहानी बनी होगी क्योंकि बाकी के बारे में नहीं बताया। सर ये वाला let out हो गया, यानी जो कहानी है ना, मैं सिंपल सी बात करूं तो यहां पे ये लाइन नहीं है, करेक्ट? अब समझ में आया आपको? यानी ये पूरा एरिया ही है और म्युनिसिपल वैल्यू सब एरिया के बेसिस पे क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। चलिए सवाल को एक बार थोड़ा सा तो स्टार्ट करें सो that हमें पता चले कि करना क्या है एक्चुअल में। वैसे तो पता ही है कितने पार्ट में बांटना है, तीन पार्ट में।
दो पार्ट में ही बांटेंगे एक्चुअल में, तीसरे पार्ट में क्यों नहीं बांटेंगे, क्योंकि वो किस पर्पस के लिए है, बिजनेस, और बिजनेस पर्पस के लिए हाउस प्रॉपर्टी का नहीं है, बिजनेस इनकम के लिए अलग पेज पे हम करेंगे काम। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे, मैं दोबारा क्वेश्चन पढ़ देता हूं एक बार। क्वेश्चन में जो मैं एरिया को लेके चल रहा था, कह रहा था यूनिट 1 50% ऑफ द फ्लोर एरिया, मुझे लगा कि तीन यूनिट है, उस यूनिट का 50% पार्ट कह रहा है, लेकिन आगे देखा तो बाकी रिमेनिंग यूनिट की कोई बात नहीं कर रहा, तो इसका मतलब सर ये यूनिट वन ही 50% है, ठीक है ना सर। सिंपल सी बात है, यहाँ पे यूनिट वन और यूनिट टू लिख लेते हैं, यूनिट वन यूनिट टू। सबसे पहले हम मार्क कर लेते हैं, यहाँ पे कहता है म्युनिसिपल वैल्यू 384, म्युनिसिपल वैल्यू 384, तो 50% एरिया ये होगा और ये वाला एरिया कितना होगा 25। सर 384 का 50% निकाल लेता हूँ, बाकी का एरिया बिजनेस में चला जाएगा ना। 384 192। और सर दूसरा एरिया, अब दूसरा एरिया जो था 25%, उसने क्या कहा, यूनिट टू सेल्फ ऑक्यूपाइड था ये पूरा का पूरा, तो इसका वैसे लो नहीं तब भी चलेगा, और ये वाला एरिया लेट आउट है, तो सर इसका अगर देखा जाए तो 96 आ जाएगा। बस कैलकुलेशन कर रहे हैं हम। म्युनिसिपल वैल्यू के बाद अब आगे चेक करते हैं सर क्वेश्चन में और कुछ है क्या। बस म्युनिसिपल वैल्यू के बाद म्युनिसिपल टैक्स पेड कहता है बत्तीस हजार, रिपेयर कहता है, और उसके बाद रेंट कहता है, लैंड रेवेन्यू पेड कहता है, इंश्योरेंस कहता है, और तो कुछ नहीं कह रहा है यहाँ पे। तो सर म्युनिसिपल वैल्यू यही बन जाएगा हमारा जाके फाइनली जीएवी, दैट इज 192 और 96, ठीक है। अब यहाँ पे हम नहीं जीएवी थोड़ी बनेगा, अभी ए ट्रिपल आर भी लेंगे ना, यही बन जाएगा जाके triple actual rent receive and receivable. Sir actual rent receive and receivable कहता है सोलह हजार रुपए किराए पे दिया और जिसमें से हजार मिले नहीं, चलो भाई साहब, और हमने जनवरी से लेके मार्च तीन महीने किराए पे रखा। सोलह हजार किराए के हिसाब से देखा जाए तो सोलह हजार इंटू में नौ होंगे और इसमें से माइनस कर देंगे हम एक हजार रुपये, तो हमारा सोलह हजार इंटू में नाइन माइनस में एक हजार, वन फोर्टी थ्री। सर अब चेक करना पड़ेगा उनके रूल से ऊपर जाता ही नहीं जाता, सोलह हजार होता तो, तो सोलह हजार इंटू में बारह करते तो डेफिनेटली वन नाइन्टी टू ही बन रहा है। यानी हमने गवर्नमेंट के साथ कुछ ऐसा नहीं किया जिससे कि गवर्नमेंट परेशान हो। पहले यहाँ तक देख लीजिए। सर प्लीज़ बता दो क्लास की टाइम कितने बजे है। क्लास जो है कैपिटल गेन की क्लास आज कल शाम को टीटीएस में शाम को साढ़े सात बजे होती है, साढ़े सात से नौ वो फिक्स टाइमिंग है, और ये वाली जो टाइमिंग है वो एक्स्ट्रा चल रही है आपकी सारी टाइमिंग।
पहले यहाँ तक देखिए कोई डाउट। सर रेंट एक बार फिर से बता दो कैसे है। ओके मैं रेंट बता देता हूँ, मैं इसे मिटा के फिर से बता देते हैं, बच्चे पूछ रहे हैं, मुझे लग ही रहा था डाउट आ सकता है इसमें। तो रेंट का देखिए मैं पढ़ देता हूँ। कहता है जो यूनिट हमारा वन है उसने दे दिया किराए पे, मंथली रेंट सोलह हजार था, तो दैट इज अगर हम चेक करें तो बारह से मल्टीप्लाई करेंगे, करना था, लेकिन कहता है this unit however use by the residential purpose, उसने अपना ये यूनिट रेजिडेंशियल पर्पस के लिए यूज कर लिया, और मार्च से यहाँ तक इसने मार्च से लेके यहाँ तक यूज कर लिया, और एक हजार रुपये उसका खाली रह गया, एक हजार किराया मतलब मिला नहीं, किराएदार तो थे मिला नहीं। अब सबसे पहले बताइए घर वैकेंसी था क्या? नहीं था। तो हमने वैसे किराया कितने महीने लिया होगा सर? सोलह हजार किराए पे है, तो जनवरी के बाद तो मैं खुद रह रहा हूं तो मुझे किराया मिला ही नहीं होगा, तो दैट इज कितने महीने होंगे यहाँ पे? नौ महीने। कितने महीने हो गए यहाँ पे सर? नौ महीने हो गए। यहाँ तक सब कुछ समझ में आ रहा है सर? अगर ये नौ महीने हो गए हैं तो इसके साथ साथ ये किराया तो मुझे मिल गया होगा, लेकिन इसमें से हजार रुपए मुझे नहीं मिला होगा, दैट इज कितने आ गए? वन फोर्टी थ्री। अब कहता है कि जब आप पार्टली सेल्फ ऑक्यूपाइड और partly let out on the basis of time तो नॉर्मल कैलकुलेशन जाएगा, ठीक है, यही सीखा है। तो यहाँ पे जो आ जाएगा हमारा जीएवी निकालेंगे हम, और सर जीएवी क्या आ जाएगा यहाँ पे? नॉर्मली वन नाइंटी टू दोनों में से जो हायर होगा, और ये जीरो हो जाना है। लेस कर देंगे सर एमटी, एमटी पेड हालांकि इसने कितने किए हैं? बत्तीस हजार, और that thirty two thousand will be divide into three units, तो इसका फिफ्टी परसेंट होगा, तो इसका आएगा सोलह हजार, और यहाँ पे तो अलाउड है ही नहीं। बिजनेस इनकम तो हम लास्ट में निकालेंगे। बताइए सर क्या ईयर असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस है, क्यों होगा एक बाईस कैसे होगा बताओ? जनवरी में खुद रह रहा है, मार्च सेम ईयर तो है ये, इक्कीस इक्कीस रह गया। बस यहाँ पे ये है आर असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस, हाँ तो वो बीस इक्कीस है, तो दिक्कत क्या है? ठीक है, बिल्कुल एमटी का विषय कभी फिर से बता देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एमटी का पहले आप सिर्फ एमटी को छोड़ के उससे पहले का आप देख लीजिए, एमटी को मैं भी समझा देता हूँ। एमटी को छोड़ के बाकी देख लीजिए, अभी समझा देते हैं फिर। चलिए मैं एक बार फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा पेचीदा क्वेश्चन है तो जब तक क्लियर नहीं हो जाता, आप जब तक नहीं बोलते कि सर पूरा समझ में आ गया तो मैं आगे बढ़ूँगा नहीं। ये रहा मेरा एक एरिया, इसको भी मिटा देते हैं चलिए आपके लिए, और मैं इस क्वेश्चन की पहले पूरी समरी बनाऊँगा तब जाके आपको अच्छे से क्लियर होगा। ये मेरा पूरा एक एरिया है, इस एरिया के तीन टुकड़े हैं। पहला टुकड़ा है इस एरिया का पचास परसेंट जिसको हमने लेट आउट किया है, जिसको हमने लेट आउट किया है। इसके बाद इस बचे हुए के दो टुकड़े कर दिए इन्होंने, एक पच्चीस परसेंट एरिया और एक पच्चीस परसेंट एरिया। ये वाला एरिया सेल्फ ऑक्यूपाइड है और ये वाला एरिया बिजनेस में ले लिया, अपने बिजनेस में। तो सर लेट आउट तो एक ही एरिया है ये वाला। इस एरिया की बात करें हम तो एक चार से लेके इकतीस बारह तक, एक चार से लेके इकतीस बारह तक वो लेट आउट रहता है सोलह हजार के महीने की किराए पे, यानी सर नौ महीने तक। बाकी के तीन महीने जो बच गए, एक एक से लेके इकतीस मार्च तक वो एसओ कर लेता है ये। तो सर जो हमें इस वाले एरिया से किराया वसूला होगा, हमने ये वाला वसूल लिया होगा। इस किराए में से भी एक हजार रुपए मेरे पैसे मर गए, मर गए का मतलब मेरे पैसे मिले नहीं, तो हजार माइनस कर दिया, इसका मतलब मुझे टोटल रिसीव हुआ फोर्टी थ्री। अब जीएवी आपका ये आ गया। अब म्युनिसिपल टैक्स सभी एरिया में डिवाइड होगा इक्वली। म्युनिसिपल टैक्स कहता है सर बत्तीस हजार का पेमेंट हुआ है, तो यहाँ का एरिया का बनेगा सोलह, इस एरिया का बनेगा आठ और इस एरिया का बनेगा दैट इज एम टी, है ना। ये क्या है हमारा एमटी। तो सर अगर ये एमटी हमारा पूरा बनता है तो इसलिए हमने यहाँ के लिए एमटी कितना ले लिया, सोलह हजार रुपए। पहले आप बताइए म्युनिसिपल टैक्स तक समझ में आया नहीं आया?
सर जीएबी 143, अच्छा जीएबी कह रहे हैं कि सर 143 है, रमन का कहना है। नहीं, जीएबी 143 मैंने शायद पहले लिख दिया था। यहाँ पे जीएबी जो होने वाला है ना वो होने वाला है क्योंकि हायर का कॉन्सेप्ट आएगा, क्योंकि जब वैकेंसी होता मतलब जैसे तीन महीने तक अगर वो खुद रह लिया तो, तो हायर ही चलेगा भैया, अब कुछ इलाज नहीं। अगर वो वैकेंसी का केस होता तब फिर हम लोअर वाला केस लेते, ठीक है ना, तो इसलिए यहाँ पे ये आ गया, ठीक है ना, वैकेंसी नहीं है यहाँ पे, सेल्फ ऑक्यूपाइड है इसलिए। चलिए सर यहाँ पे निकाल लेते हैं फटाफट से। एनएबी, एनएबी 176, इसका जीरो माइनस में एमटी, एमटी तो हो गया, माइनस ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर ए तीस परसेंट, फिफ्टी टू एट हंड्रेड, ठीक है सर। इंटरेस्ट का डिडक्शन इसको नहीं मिलेगा सर, क्यों नहीं मिलेगा इंटरेस्ट का डिडक्शन सर? बिकॉज ऑफ इसने लोन लेके पेमेंट किया है, घर नहीं बनाया, इसने कुछ और काम किया लोन लेके, तो उस इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो कितने बच गए हमारे यहाँ पे? टैक्सेबल एचपी कितना आ गया बताइए? ये लो कैलकुलेटर लो, मुझे बताते जाना ना। कितना? एक लाख एक तेईस दो सौ। अब लगता है अगली बार से ना फीस में ही कैलकुलेटर का जोड़ लूंगा मैं बच्चों का, तो लेके आएंगे। ये आ गया एक तेईस दो सौ एचपी। अब इसने टोटल इनकम पूछा है सर, यहाँ पे बिजनेस इनकम भी है, यहाँ पे बिजनेस इनकम भी है, इस बात को ध्यान रखना है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? एक और पॉइंट को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहूंगा, नहीं वो सारी चीजें भी करेंगे सर। एक और पॉइंट, अब मैं एक बार यहां तक अगर समझ आ गया तो मैं थोड़ा सा और इसको डिटेल में ले जाऊं पॉइंट को। सभी को क्लियर है? यस और नो बोल दीजिए। ये पॉइंट यहां तक सबको क्लियर है? इंटरेस्ट नहीं होगा, बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि इंटरेस्ट लोन इसने घर बनाने के लिए, रिपेयर के लिए नहीं लिया है। हर किसी को क्लियर है? फटाफट बता दीजिए।
चलिए अब सवाल आता है कि सर ये जो हमने यहां माइनस किया है, ठीक है, सपोज हम इसको यहां माइनस ना करते, यानी हम इसको माइनस ना करते तो हमारा ये आता 140 और तब भी सीक्वेंस यही चल रहा होता। यानी जो किराया हमें मिला नहीं है, या तो गवर्नमेंट ने मुझे बोल दिया है कि इस बार एक हजार रुपए से कम इनकम पे टैक्स देना, या तो ये बोल चुका है, या गवर्नमेंट बोले हम नहीं मानते कि तुम्हें किराया नहीं मिला होगा, रूल नंबर फोर फुलफिल नहीं किया होगा। अगर मैं यहां पे हजार रुपए माइनस करता हूं तो क्या मुझे इसका बेनिफिट मिल रहा था या नहीं मिल रहा था? नहीं मिल रहा था। टैक्स का तो सिनेरियो यही था। आपको तभी इस हजार रुपए का बेनिफिट मिल सकता है जब आपका एक छिहत्तर की जगह पे क्या आ जाए, एक पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव। समझना बातों को आप। यानी सर जब कभी भी आपका अनरियलाइज रेंट होगा करंट ईयर का, एक तो अनरियलाइज रेंट था पिछले साल का जो कि हम सीधा क्या करते थे, एड बैक कर देते जब रिकवर हो जाता था। यहां रिकवर नहीं हो रहा, अनरियलाइज रेंट हो रहा है। तो जब कभी भी आपका अनरियलाइज रेंट होगा ना, तो आप क्या करेंगे, उसको आप जीएवी में से माइनस कर देंगे। उसको किसमें से माइनस कर देंगे? जीएवी में से, इन केस आपका हायर ये हुआ तो। लेकिन मान लो अगर हायर ये हो रहा होता, समझ रहे हो, अगर सपोज करो ये बन रहा होता हमारा दो लाख पांच हजार, दो लाख पांच हजार और हजार माइनस करते तो कितना आता दो लाख, तो उसके हिसाब से तो हायर आता दो चार, दो चार के बाद सारा सिनेरियो क्या बेनिफिट मिल चुका है? मिल चुका है। तो यहां सर आप समझिएगा इन बातों को। बात क्या है कि अगर हमारा हायर बन जाता है सरकारी वैल्यू, तो ऐसे सिचुएशन में मैं लिख देता हूं, इफ हायर, इफ हायर आपका गवर्नमेंट वैल्यू, आप गवर्नमेंट वैल्यू से समझ जाना मैं किसकी बात कर रहा हूं, तो हम अनरियलाइज रेंट को माइनस करेंगे, आप जीएवी में से माइनस कर दीजिए, यानी जीएवी के बाद ही माइनस होना चाहिए। लेकिन अगर आपका इफ आपका गवर्नमेंट वैल्यू, मैं अपनी लैंग्वेज में बोल रहा हूं और टूटी फूटी लिख भी रहा हूं, लिख भी रहा हूं, लेकिन आप जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं इस चीजों को आप अपने लैंग्वेज में लिख जरूर लीजिएगा। अगर हायर लोअर हुआ तो अनरियलाइज रेंट का कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, वो वहीं पे माइनस होके हो जाएगा। समझ रहे हो ना बात को? समझ में आई क्या बात आपको? समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा अगर अब एक कंडीशन और आता है, आप मान लो जैसे मैंने ये सवाल पेपर में कर लिया, गड़बड़ हो गया अब तो, अब मिटाएँगे काटेंगे, मेरे पास तो मिटाने का ऑप्शन है। यहाँ पे एक आपके पास चालाकी होनी चाहिए, फटाफट नोट डाला, वी एज्यूम दैट जो एसएससी है उसने रूल नंबर फोर सेटिस्फाइड नहीं किया। जैसे ही ये नोट डाला तो एग्जामिनर समझ जाएगा इसका मतलब अब इसको इसका डिडक्शन, तो हमारा ये वाला जो आंसर है पूरा सही रहेगा, चेंज करने की जरूरत। तो कई बार हमसे करते करते कुछ प्रोविजन की गलती हो जाती है, तो पढ़ लो क्या इसके लिए नोट बन सकता है, तो ऐसे करना है। हालाँकि टेन ईयर के अंदर मैंने यहाँ माइनस करके दिखाया है, यहाँ पे मैंने क्या करा है सोलह हजार रुपए तो इसका माइनस हो गया, और यही माइनस कर दिया मैंने अनरियलाइज रेंट जो कि एक हजार, और इसको बना दिया मैंने है कितने वन सेवेंटी फाइव, और ये आ गया हमारा सर कितने का बताइए, थर्टी परसेंट क्या आ गया, चेंज हो जाएगा ना, बावन, और टैक्सेबल ये हो गया एचपी की इनकम। अब हमारा बिजनेस की इनकम की बात भी करना है, तो बिजनेस की इनकम की बात के लिए मुझे यही जगह बना के फटाफट करके दिखाना होगा आप लोगों को, क्योंकि अगर मैं दूसरे पेज पे गया तो फिर मेरे लिए थोड़ी। चलिए बिजनेस इनकम के लिए इधर जगह बना लेते हैं। हालाँकि टेन ईयर में इसी के नीचे करके दिखा रखा है, लेकिन वो छोड़िए, आपको तो बस कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए और फॉर्मेट वही फॉलो करना है। चलिए sir business income, business income थोड़ा थिकनेस बढ़ा लेते हैं। हम बिजनेस इनकम की बात करें तो बिजनेस इनकम में सवाल में क्या कहता है सर, बिजनेस इनकम के अंदर सवाल में कहता है सर जो बिजनेस इनकम है चार लाख इकसठ हजार दो सौ, तो बिजनेस इनकम four sixty one two hundred, लेकिन इस बिजनेस के लिए जो भी खर्चे होंगे सब माइनस होंगे। मान लो आपने एक दस रुपए का आलू बारह रुपए में बेचा तो जो किराया होगा वो भी तो माइनस करोगे उसमें से, तभी तो नेट प्रॉफिट निकाल पाओगे। आपने ये वाला यूनिट जो था रेंट पे ले रखा था, इसके लिए आप रेंट पेमेंट कर रहे होगे, इसके लिए आपने बहुत सारी चीजों का पेमेंट किया होगा, तो वो सारे चीजें आपके बिजनेस के लिए क्या माना जाएगा, एज अ एक्सपेंस, और वो सब चीजों को मैं बिजनेस में से क्या कर दूँगा, माइनस कर दूँगा। तो यहाँ से जो जो खर्चे होंगे वो सब माइनस करूँगा। तो क्या क्या खर्चे हैं, सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपका है म्युनिसिपल टैक्स, तो एमटीबी आपने पेमेंट तो किया है, तो 8000 यहाँ से माइनस करो सर, अलाउड है ये। उसके बाद सर म्युनिसिपल टैक्स के बाद क्या कहता है ये, आ, रिपेयर, रिपेयर करवाया आपने, खर्चा है तो रिपेयर, लेकिन सर रिपेयर कितना माइनस होगा, सिर्फ 25% एरिया का, जो कि 25% एरिया का होगा कितना, 10,000। रिपेयर के बाद क्या है sir, ground rent, ground rent भी 16,000 है, तो ground rent, ground rent sir, ground rent कितना है हमारा, ये भी 25%, यानी सब 25% ही खर्चा मिलेगा क्योंकि 75% तो बाकी एरिया पे है। तो कितना आएगा ये, 4000, 4000, सब माइनस कर देंगे। ग्राउंड रेंट के बाद सर लैंड रेवेन्यू पेड, हमने कोई पेड किया है, रेवेन्यू को एक्सपेंस पेड कर दिया, कितने का पेड किया, इसको कर दो 25%, कितने आ रहे हैं, 2450। सर इसके बाद और क्या पेमेंट किया है, इंश्योरेंस प्रीमियम 16,000, तो ये भी माइनस होगा सर 16,000 का, हर किसी का 25% अब मैं करके दिखा देता हूं, कंफ्यूजन ना रहे जी। कितना आएगा, 4,000। अब आगे कहता है, ये आ गया, कहता है interest on borrowing payment of municipal tax, अभी इसको देख लेते हैं, पहले यहाँ तक देखिए कोई दिक्कत है। और कहता है आर बिजनेस इनकम दे दिया without debit the rent, other आपका identical expenditure including the administrable depreciation of 1600 रुपए on the 1/4 portion of the house, तो सर डेप्रिसिएशन भी माइनस हो जाएगा। कहता है इस एरिया के लिए 1600 का डेप्रिसिएशन है, तो सर नेट प्रॉफिट कैसे निकालते हो आप, हमेशा नेट प्रॉफिट में से क्या डेप्रिसिएशन माइनस करते हो नहीं करते, बताइए। तो इसलिए हमने क्या करा यहाँ पे, माइनस कर दिया है। यहाँ तक बताइए कोई दिक्कत, यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या, समझ में आ रहा है। आगे कहता है सर इसने ना इंटरेस्ट भी पेड किया है, तो सर जब इंटरेस्ट पेड करेंगे that is a business expense, तो बिजनेस एक्सपेंस है तो यहाँ से इंटरेस्ट भी माइनस हो जाएगा आपका। 24 ए जो बी है ना वो कहता है कि आपका इंटरेस्ट हाउस प्रॉपर्टी में से तब माइनस करने दिया जाएगा जब आपने घर बनाने या रिपेयर के लिए है। बिजनेस कहता है कि आपका कोई भी ब्याज हो अगर बिजनेस को चलाने के लिए हो रहा है किसी भी टाइप का, तो आप माइनस करिए अपने खर्चा मान के। तो जो खर्चा मानेंगे तो कितना इंटरेस्ट दिया था हमने, तो 14,000 का 25% कितने आएँगे? पैंतीस सौ। ठीक है, अब टोटल कर दीजिए, इसमें से सबको माइनस कर दीजिए, दैट इज बिजनेस इनकम। चार, तो ये हो गया बिजनेस इनकम। क्वेश्चन में क्या पूछता है? Determine the taxable income, tax liability not. तो टैक्सेबल इनकम क्या होगा? टैक्सेबल इनकम के लिए एक और फॉर्मेट यहां बना लेते हैं sir. Taxable income, income from HP एक बाईस और इनकम फ्रॉम पीजीबीपी चार सत्ताईस छह सौ। सर टोटल कर दीजिए पाँच पचास। बिजनेस इनकम एक बार बता दीजिए। देखिए बिजनेस इनकम में जितने भी आपके बिजनेस के खर्चे होंगे वो सारे के सारे, सिंपल सी बात है। देखिए अभी हमने वैसे पीजीबी हालांकि किया नहीं है, मुझे पता था कुछ बच्चों को डाउट होगा। देखिए पीजीबी भी पढ़ेंगे ना तो बिजनेस के हम प्रॉफिट इनकम निकालना सीखेंगे। जैसे आपकी मान लेते हैं सेल्स है, सेल्स है आपकी पांच लाख का और आपका परचेज है, परचेज है मान लेते हैं दो लाख का, तो जो ये निकल के आएगा इसे पता है क्या बोलते हैं? जीपी, तीन लाख। अब इसमें से सारे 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 खर्चे माइनस करोगे, है ना, एक एक करके सारे खर्चे। तो यहाँ पे खर्चा रेंट भी होता है, यहाँ पे खर्चा इंटरेस्ट भी होता है, यहाँ पे खर्चा म्युनिसिपल टैक्स भी होता है, यहाँ पे रेंट रेवेन्यू भी होता है, यहाँ पे खर्चा इंश्योरेंस भी होता है, सारे खर्चे। तो सारे खर्चे मैंने वही करा, बिजनेस से माइनस कर दिया, जो कि आ गया हमारा निकल के, समझ रहे हो। तो जो अब जो इनकम आया इसके ऊपर हमें टैक्स देना पड़ता है, जो कि हम पीजीबीपी में तो पढ़ेंगे ही। तो वही चीजें यहाँ पे मैंने करके दिखा दिया आपको कि हमने पहले सबसे पहले बिजनेस का इनकम ले लिया, एक तरीके से कह लो ये जीपी है, क्योंकि सवाल खुद ही कहता है कि विदाउट डेबिटिंग हाउस रेंट और other identical expenditure including administrable depreciation, मतलब अभी इसमें से माइनस नहीं हुआ है, तो हमने इसको माइनस करके पहले करेक्ट किया और उसके बाद हमने इसको निकाल लिया। बताइए सवाल में कोई दिक्कत? क्लियर है आपको खुशबू?